फ्रेंड्स, Kitchen Queen चैनल में आपका स्वागत है। आज हम लोग बनाने जा रहे हैं बहुत ही नया और टेस्टी प्याज के नए नए हरे हरे पत्तों की सब्ज़ी। देखिए सामान है हम लोग का, जितना भी चीज़ ले लिए हैं, लहसुन है, दस कली, जीरा, कच्चा मिर्ची ज़रूर डालिए, पत्ता पत्ता कट के लहसुन को हम लोग पत्ता पत्ता कट कर दिए हैं। हमारा कढ़ाई गर्म हो चुका है, हमेशा हरा पत्ता ही ले, ठंड के मौसम में बहुत अच्छा से मिल जाता है। ज़्यादा इसमें तेल नहीं पड़ता है, दो चम्मच तेल दे दिए हैं। जीरा का फोरन देते हैं, हल्का सा तड़क जाए तो इसमें कच्चा मिर्च डाल दे कट करके, बीच से चीरा लगा दे, हल्का सा जैसे गोल्डन हो जाए और बहुत ही अच्छा तरह से इसमें थोड़ा सा लाल मिर्च भी डाल दें, इससे सौंधापन अच्छा आएगा और खुशबू थोड़ा बहुत अच्छा लगेगा, जिससे टेस्ट बढ़ जाएगा थोड़ा सा। लहसुन को पतला पतला कट कर दीजिए, वो भी डाल दीजिए कट करके। और प्याज हम लोग जो पतला पतला कट करके रखे हैं ऊपर का, उसको पहले जो कड़ा का रहता है, कड़ा वाला, वाइट वाला, उसको हम लोग डाल देंगे। दो मिनट जैसे ही भुनेंगे उसके बाद पतला पतला कट करके हम लोग को आलू डाल देना है। साथ में दोनों भुना आ जाएगा तो जल्दी दोनों पक जाएँगे। हल्दी पाउडर डाल दें, कलर आने तक ही दें, ज़्यादा ना डालें। नमक अपने अनुसार बनाएँ, कम ज़्यादा कर सकते हैं। ऐसे जल्दी हमारा प्याज आलू दोनों गल जाएगा और जल्दी से सीज भी जाएगा। हल्का सा ढक दें। हम लोग जो टमाटर लिए थे वो भी पतला पतला कट करके डाल दें। मात्र थोड़ा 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 भूने हल्का हल्का सा, उसके बाद सभी चीज़ को डालते जाएँ जल्दी जल्दी से और ढक ढक कर भूने। जब ये सारे गल जाएँगे तो हम लोग प्याज के पत्ते जो रखे हुए हैं वो भी कट करके रखे हुए हैं, भूनते जाएँगे। देखिए प्याज का पत्ता जो हम लोग रखे हैं कट करके वो भी डाल दे रहे हैं। ठंड के मौसम में सब्ज़ी ज़रूर खानी चाहिए। ठंड में बहुत सारी सब्जियाँ होती है, पौष्टिक भरा इसमें आयरन बहुत होता है, इसलिए हेल्थ भी बहुत अच्छा रहता है, इसलिए ज़रूर खाएँ। इस तरह से बनाएँ, ज़्यादा आयरन हम लोग का नहीं ख़त्म होगा। जल्दी जल्दी इस तरह से बनाएँगे तो ढक ढक कर भूनें, ज़्यादा हमें नहीं पकाना चाहिए हरी सब्जियों को,
लो तीन गो रस्सी कूद दिए।
और जल्दी गल जाएगा ढक ढक कर भूनें। ठंड के मौसम में बहुत सारी सब्जियाँ आती है, बहुत ही बेहद टेस्टी और स्वादिष्ट होती है, इसलिए इस तरह से ज़रूर बनाएँ। ये देखिए हम लोग का जीरा पाउडर है आधा चम्मच, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल दिए हैं, थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल रहे हैं, छोटी चम्मच से हम लोग सब थोड़ा थोड़ा डाल रहे हैं, ज़्यादा सब्जी में नहीं पड़ता है ये मसाला, हल्का हल्का ही डालें। बहुत जल्दी गल जाता है, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। इस तरह से ज़रूर बनाएं, पूरे परिवार के साथ खाएं, एंजॉय करें। हरी पत्ती की सब्ज़ी बनाने का अगर recipe पसंद आ जाए तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दें। देखिए कितना जल्दी बन गया, मात्र दस मिनट के अंदर ये सब्ज़ी बन जाता है और बेहद ही टेस्टी रहता है। इस तरह से ज़रूर बनाएं, अगर गर्मा गर्म खाएँ। ये देखिए हम आपको सर्व करके भी दिखा रहे हैं।